Hello friends, welcome to Sagar robotics. आज की इस वीडियो में हम एक short circuit protection device बनाने वाले हैं जो कि बिल्कुल MCB की तरह काम करेगा, लेकिन ये 12 वोल्ट डीसी पे वर्क करेगा। हमारा MCB जो रहता है वो एसी के लिए रहता है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल Sagar Robotics को subscribe नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। मैं अपनी चैनल पे इसी तरीके से इलेक्ट्रॉनिक प्रोजेक्ट लाता रहता हूँ। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रोटेक्शन डिवाइस या MCB को बनाने के लिए मैंने तीन एम एम के दो LED ले लिए, एक रेड और एक ब्लू। इनकी जगह पे आप कोई भी दो LED ले सकते हो, आपको जो अवेलेबल हो। उसके बाद मैंने एक MDF board का पीस ले लिया। उस MDF board के पीस में मैं इन दोनों LED को लगाने वाला हूँ। तो इन दोनों LED को मैंने लगा दिया। तो दोनों LED की जो पॉजिटिव वाली टर्मिनल है वो एक जगह पे मैं सोल्डर कर लूँगा इस तरीके से। तो मैंने इन्हें एक जगह पे पैरेलल कर लिया दोनों LED की पॉजिटिव को, और ये जो इधर उधर की है वो निगेटिव है। अब मैंने एक 1.5K का resistor ले लिया है। तो इस resistor को मैं ये जो दोनों LED की पॉजिटिव मतलब सेंटर वाली टर्मिनल है उसमें सोल्डर कर दिया। उसके बाद मैंने एक वायर का पीस लिया, उसे रेड LED के टर्मिनल पे, resistor के टर्मिनल पे और जो ब्लू वाला बचा वाला LED है उसके टर्मिनल पे सोल्डर कर दिए, इस तरीके के तीन वायर के पीस। तो ये सोल्डर होने के बाद मैंने एक पुश स्विच ले लिया। इस पुश स्विच को चार टर्मिनल है, उसमें के दो टर्मिनल मैंने बेंड कर ले जो कि काम के नहीं है, और ये जो दो टर्मिनल है बचे वाले उन पे मैं थोड़ी सी वायर सोल्डर कर लेता हूँ। तो मैंने इन दोनों टर्मिनल पे वायर सोल्डर कर ली। इस जगह पे आपको पुश स्विच ही इस्तेमाल करना होगा क्योंकि यही चलेगा। तो ये मैंने पुश स्विच यहाँ पे ऐसा चिपका लिया है। 12 वोल्ट का जो relay आता वो ले लिया है। तो ये जो रेड LED की वायर है वो मैं relay के जो राइट साइड वाला टर्मिनल है, ऊपर वाला जो दो टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं उसमें के राइट साइड वाले टर्मिनल पे सोल्डर कर दूंगा। उसके बाद जो ब्लू LED की वायर है उसे मैंने जो लेफ्ट वाला टर्मिनल है उसे सोल्डर कर दिया। और उसके बाद जो resistor वाली वायर थी हमारी, उस वायर को मैंने relay के निचले टर्मिनल के राइट साइड में सोल्डर कर लिया है, जो कि आप वीडियो में देख सकते हो। उसके बाद अब वायरिंग रह गई है इस पुश स्विच की। तो इस पुश स्विच की एक वायर मैं इस सेंटर टैप पे और एक वायर उस लेफ्ट साइड वाले टर्मिनल पे सोल्डर कर दूंगा। तो इसमें कोई निगेटिव पॉजिटिव नहीं है इस स्विच के वायर में, आप इन्हें उल्टा लगा सकते हो। तो एक वायर यहाँ पे और एक वायर यहाँ पे सोल्डर कर ली। उसके बाद ये जो दो टर्मिनल दिखाई दे रहे हैं relay के लेफ्ट साइड वाले, उनको मैंने एक तार की सहायता से एक जगह पे सोल्डर कर लिया है। उसके बाद मैंने इनपुट के लिए दो वायर ले ली, एक ब्राउन मतलब ब्लैकिश और एक वाइट है। तो आप कौन सी भी कलर की ले सकते हो। तो जो ब्लैक वाली वायर थी उसे relay के सेंटर टैप में और जो वाइट वाली थी उसे relay के राइट साइड में सोल्डर कर दी। उसके बाद आउटपुट के लिए दो वायर लगानी है हमें। तो इसके भी लिए मैंने इसी तरीके की वायर ले ली और इसकी जो वाइट वाली वायर है उसे मैंने जो इनपुट की वाइट वायर थी उसमें ही सोल्डर कर दिया, और जो ग्रे वाली वायर थी उसे वो जो उधर का लेफ्ट वाला टर्मिनल है उसमें सोल्डर कर दिया। उसके बाद मैंने एक एमडीएफ बोर्ड की इस तरीके की डिब्बी बना ली और ये जो दो होल डाल दिए उन होलों से मैं ये जो वायर है इनको बाहर निकाल लेने वाला हूँ। तो ये इनपुट की और आउटपुट की वायर मैंने बाहर निकाल ली। उसके बाद मैं इसे स्टिक फास्ट से चिपका दूंगा, आप फेविक्विक से भी चिपका सकते हो और किसी दूसरी डब्बी में भी इसे लगा सकते हो। ये इनपुट की वायरिंग है और ये आउटपुट की वायरिंग। तो यहाँ से मैं इनपुट दूंगा और यहाँ से आउटपुट लेने वाला हूँ। और ये हमारा रिस्टार्ट स्विच है और ये ऑफ के लिए और ऑन के लिए एलईडी है। तो मैं इस पे 12 वोल्ट का इनपुट दे रहा हूँ। मैं जैसे ही इनपुट दूंगा यहाँ पे रेड एलईडी स्टार्ट हो जाएगी। देखो रेड एलईडी जलना हमारा शुरू हो चुका है, मतलब हमारा डिवाइस वर्क हो चुका है चालू। तो अब मैं इस पे लाइट लगा के आपको इसे टेस्ट करवा देता हूँ। तो मैंने 12 वोल्ट का लाइट कनेक्ट कर दिया है। अब मैं जैसे ही ये रिस्टार्ट वाला स्विच पुश करूँगा तो ये ब्लू एलईडी जल जाएगा और ये भी चालू हो जाएगा। देखो तो ये ब्लू एलईडी और ये लाइट हमारा जो था वो शुरू हो चुका है। अब जैसे ही ये जो दो वायर है लाइट की, इसे मैं शॉर्ट कर दूंगा तो ये रेड ऑन हो जाएगा और ये ब्लू बंद हो जाएगा और करंट भी बंद हो जाएगा। तो देख सकते हो, तो ये बिल्कुल अच्छे से वर्क कर रहा है। आप वीडियो में देख सकते हो दोस्तों। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है और आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी कर लो। और अगर वीडियो अच्छा लगा या कुछ गलती दिख रही हो तो आप comment बॉक्स में मुझे बता सकते हो। अगर आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम आता है तो आप वो भी comment बॉक्स में पूछ सकते हो।